Ease of doing के बाद में आपका एसडीआई हो गया, एचसीआई हो गया, हंगर हो गया, है ना, इनइक्वलिटी, ये सब इकोनॉमिक्स के हैं। तो ये कहीं पे भी आपका क्वेश्चन लग सकता है। ये टेबल पूरी की पूरी इंपॉर्टेंट है, लेकिन लगने के चांसेस है ईज ऑफ डूइंग रिपोर्ट। चलते हैं वर्ल्ड कप की तरफ। वर्ल्ड कप हॉकी में मैंने आपके साथ में शेयर कर लिया था कि इसका ऑफिशियल पार्टनर कौन है, रतन टाटा की कंपनी टाटा स्टील। टाटा स्टील के बारे में बताना चाहता हूं, पहली प्राइवेट सेक्टर की स्टील कंपनी टिस्को खोली गई थी। कौन सी खोली गई थी? टिस्को। टिस्को को आप बोलते हो Tata iron and steel company. ये इको का क्वेश्चन आता है बेटा, टिस्को। टिस्को को हम जेम्स बॉन्ड बोलते हैं। जेम्स बॉन्ड बोले तो 1907। ये परमानेंट क्वेश्चन आता है। टिस्को का एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ? 1907। और इसका टाटा नगर, जमशेद जी टाटा ने इसको बनाया था। इसको जमशेदपुर भी बोलते थे। क्या बोलते थे? जमशेदपुर। फारसी है ना बेटा, जमशेदपुर। तो कई बार क्वेश्चन आता है Tata iron and steel company कब बनी, इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन आता है 1907। तो हम जेम्स बॉन्ड कर लो, रतन टाटा अपने आप को क्या समझता है? जेम्स बॉन्ड। तो 1907 ध्यान रखना, 1907 लिखना है। और 1907 में एक बैंक भी बन के आया था, एक बैंक भी 1907 आया था, तो है ना, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग का बैंक था, और जिसका नाम था आपका इंडियन बैंक। कौन सा बैंक? Indian bank. क्योंकि इंडियन बैंक भी कब बना? 1907 के अंदर। कब बना था? 1907। चलते हैं एमसी मैरी कॉम की तरफ, हमारी भारतीय मुक्केबाज, हमारी भारतीय मुक्केबाज जिसने 5 बार वर्ल्ड चैंपियनशिप के अंदर ब्रॉन्ज मेडलिस्ट करा है। क्या करा है? ब्रॉन्ज मेडलिस्ट और 5 टाइम की गोल्ड विनर है ना, ब्रॉन्ज मेडलिस्ट ओलंपिक की तो, और 5 टाइम की क्या है बेटा? World champion. और मणिपुर से बिलोंग करती है एमसी मैरी कॉम, जिसको 10वें महिला बॉक्सिंग चैंपियनशिप जो नई दिल्ली भारत होस्टिंग कर रहा है 2018 में, उसकी ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है एमसी मैरी कॉम। इसके अलावा ट्राइबल एरिया के भी क्या है? ब्रांड एम्बेसडर है ना। पिछली बार हमने कहा था आदिवासी जनजातीय क्षेत्र की किसको बनाया गया, तो आपका आंसर क्या होता है? MC Mary com. और एमसी मैरी कॉम के ऊपर एक उमंग कुमार ने मूवी बनाई थी जिसका नाम था मैरी कॉम, जिसके अंदर प्रियंका चोपड़ा ने एमसी मैरी कॉम का रोल प्ले करा था, और उसके डायरेक्टर का नाम था उमंग कुमार। क्या नाम था? उमंग कुमार। तो अभी यदि क्वेश्चन आ जाए कि महिला बॉक्सिंग चैंपियनशिप का आयोजन कौन देश कर रहा है, तो भारत करके आना बेटा 2018 का, और पुरुष बॉक्सिंग का करेगा 2021 में। भारत कब करेगा? 2021 में। 2021 में पुरुष बॉक्सिंग चैंपियनशिप की, वर्ल्ड पुरुष बॉक्सिंग चैंपियनशिप की होस्टिंग कौन करेगा, तो आपका आंसर क्या होगा? भारत। वो 2021 में, और ये कब बेटा? 2018 में। भूल भी जाओ तो 21 का लड़का और 18 की लड़की, तो उससे याद हो जाएगा। तो 2021 में तो लड़का हो जाएगा और 2018 में क्या हो जाएगी? लड़की। ये बड़ा इजी ट्रिक होता है, और दोनों बॉक्सिंग करेंगे, एक दूसरे को मारेगा, एक दूसरे को मारेगा, खत्म। ठीक है, ये इजी ट्रिक होती है।
अच्छा क्वेश्चन है, लगने लायक है। शक्ति, शक्ति शब्द इजी होता है। पहला भारत का स्वदेशी माइक्रो प्रोसेसर, ये कंप्यूटर का क्वेश्चन है, IT का क्वेश्चन आ सकता है। आईआईटी मद्रास ने अभी हाल ही में स्वदेशी माइक्रो प्रोसेसर डेवलप करा, इसका नाम क्या है? तो आपको क्या लिखना है? शक्ति, पावर, शक्ति, ठीक है। इंग्लिश में शक्ति आएगा SHAKTI, power नहीं होगा। ये तो अपन को याद करने का तरीका है। और याद कीजिएगा जब आईआईटी मद्रास आता है तो पिछली बार हमने वो रैंकिंग देखी थी, उसमें थर्ड पोजीशन पे आईआईटी मद्रास इंडिया के लेवल पे, फर्स्ट नंबर पे तो आईआईटी मुंबई था और सेकंड पे आईआईएससी बेंगलोर था। आईआईएससी क्या था? बेंगलुरु। और आईआईटी मद्रास को कौन सी पोजीशन मिली थी इंडिया लेवल पे? थर्ड नंबर पे। और आईआईटी मद्रास के ही बंदों ने एक बहुत ही छोटा सैटेलाइट बना दिया, कितने का? 64 ग्राम का तो बनाया था पिछली बार मिस्टर शाहरुख ने, जो कि उन्होंने नासा को दे दिया। लेकिन इस बार आईआईटी मद्रास के बंदों ने एक छोटा बनाया, कितने का? बिल्कुल सही है, ठीक है। और उसका नाम क्या रखा गया? वेरी ना, नाम क्या था? क्वेश्चन आपसे, नाम क्या था? जय हिंद is the right answer. क्या नाम रखा गया था? जय हिंद। क्या रखा गया था? जय हिंद, बिल्कुल सही। चलिएगा नेक्स्ट एक और क्वेश्चन को देखते हैं। देखिएगा पॉल्यूशन के रिगार्डिंग, एयर पॉल्यूशन और हेल्थ के रिगार्डिंग पहला WHO global summit जो है वो WHO में आयोजित हुआ था और इसका हेडक्वार्टर कहां है? जिनेवा, स्विट्जरलैंड, यह हुआ है। आपको पता हो तो अभी सबसे बड़ी समस्या जो है वो है एयर पोल्यूशन। कौन सी है? Air pollution. और एयर पोल्यूशन के लिए अवेयर के लिए WHO ने पहला ग्लोबल कॉन्फ्रेंस कहां पे किया? अपने हेडक्वार्टर जिनेवा, स्विट्जरलैंड के अंदर। देखिएगा एक चीज बताता हूं, जिस भी शब्द के आगे W और पीछे O लग जाए, आगे I और पीछे O लग जाए, उनका हेडक्वार्टर आप जिनेवा स्विट्जरलैंड करेंगे, but except the IMO, International Maritime Organization, इसका लंदन में। बस यही एक अपवाद है जो क्वेश्चन आता है। देखिएगा बाकी जितने भी आप ले लो जिसके आगे W और पीछे O आ जाए, आगे I और पीछे O आ जाए, आप जिनेवा स्विट्जरलैंड कर दीजिए, आपका आंसर बिल्कुल सही जाएगा। लेकिन एक एक्सेप्शन, एक अपवाद है आपका इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन, ये कहां पर है? लंदन। इसका लंदन करके आना, बाकी सब में WO IO आ जाए तो आपको जिनेवा स्विट्जरलैंड कर दीजिए, बिल्कुल सही जाएगा। प्रोबेबिलिटी सही होती है 99.99। केवल एक अपवाद रूपी है जिसको हम बोलते हैं इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन, और इसका हेडक्वार्टर कहां हो जाता है बेटा? लंदन। देखिएगा जब बात WHO की चलती है तो हम WHO में सौम्या स्वामीनाथन को कैसे भूल सकते हैं? भूल ही नहीं सकते हैं। सौम्या स्वामीनाथन जो कि MS Swaminathan की कौन है? बेटी, सपुत्री, और पहली महिला बनी है जो WHO में ADG बनी है। क्या बनी है? ADG, assistant Director general. Question आ सकता है, सौम्या स्वामीनाथन पहली भारतीय महिला जो WHO में क्या बनी है? ADG। और इनके पिता का नाम है MS Swaminathan. ये अर्थशास्त्री है बेटा, कृषिगत, और अभी इनको विश्व का पहला एग्रीकल्चर अवार्ड दिया गया है FAO के द्वारा, फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, जिसका हेडक्वार्टर है इटली रोम में। कहां है बेटा? इटली रोम में। और इनको MS Swaminathan sir को हम हमारी लैंग्वेज में बोलते हैं father of green revolution Indian, 1965-66। और ये इंडिया के बेटा, इंडियन वाले ये कहलाएंगे, लेकिन इनका साथ किसने दिया था? Norman E Borlaug, Norman E dot Borlaug. और आप कहां से थे? मैक्सिको से। कहां से थे? मैक्सिको से। इसलिए कई बार क्वेश्चन आता है कि MS Swaminathan award किस सेक्टर में दिए जाते हैं? कृषिगत क्षेत्र में। और बारलोग पुरस्कार भी किस सेक्टर में दिए जाते हैं? कृषिगत क्षेत्र में। और ग्रीन रिवोल्यूशन के फादर ये दोनों ही कहलाते हैं, Norman E Borlaug, mister MS Swaminathan. और MS Swaminathan ने अभी हिस्ट्री क्रिएट कर दी है बेटा, world first agriculture award, agriculture award 2018 पहला भी देखो हमारे MS Swaminathan sir को मिला है। और इनकी बेटी कहां है बेटा? WHO में ADG। Doubt clear और not clear? अभी आप इन क्वेश्चन को जितना लिखोगे और जितना समझोगे, बाद में आपके 50 क्वेश्चन है और इसी में से आंसर है, सब जो मैं पढ़ा रहा हूं उसी में से आंसर है, इसलिए आपको अलर्ट होकर पढ़ना थोड़ा, ठीक है। चलते हैं आगे WHO के बाद यूको बैंक की तरफ। देखिएगा यूको बैंक के अंदर MD और CEO change हो चुके हैं, और ये MD और CEO जो बने वो बने मिस्टर अतुल गोयल। अतुल गोयल जो है वो नए MD CEO बने यूनाइटेड कॉमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन के, और इन्होंने रिप्लेस करा है RK Thakkar को। किसको करा बेटा? RK Thakkar. ये यूको बैंक वही बैंक है जिसको मैंने कहा था 1943 में बना है, और अभी हाल ही में 6th position के ऊपर आ चुका है। 5th के ऊपर कौन आ चुका है? बंधन बैंक। कौन सा बैंक आ चुका है? बंधन बैंक। 1943 का बैंक है, अतुल गोयल आया। कौन आया? अतुल। तो याद करने का तरीका कैसे होगा? बड़ा इजी तरीका बनाया देखिएगा आपने, क्योंकि इसमें शब्द आ रहा है कॉमर्शियल, और कॉमर्शियल का मतलब ये हो गया जो कॉमर्शियल लोन देता है। अब भले तुम अतुल शक्ति को दो चाहे बजाज एफी को दो, आप 6th position पे हो, 5th पे तो कौन आ गया? बंधन। उल्टा याद करो ना, अरे आप कॉमर्शियल लोन देते हो, कॉमर्शियल व्हीकल के ऊपर देते हो, और कॉमर्शियल लोडिंग व्हीकल के अंदर कौन आता है? अतुल शक्ति, और साथ में कौन आता है? बजाज एफी। आप बजाज एफी को दो चाहे अतुल शक्ति को दो सर, आप तो 6th position के ऊपर हो, 5th पे तो कौन आ चुका है? बंधन। ठीक है, ओके। Now फाइनेंस का क्वेश्चन है, आरबीआई ने अभी एनबीएफसी जो किर्लोस्कर ग्रुप है उसको किर्लोस्कर कैपिटल का दर्जा दे दिया है। ठीक है, क्वेश्चन आ सकता है किर्लोस्कर ग्रुप भी अब किसमें आ गई है बेटा? नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी में। इनका लाइसेंस कौन जारी करता है? आरबीआई। पहले एनबीएफसी को समझना जरूरी है आपको, एनबीएफसी क्या कहलाती है? वह कंपनी जो कि आरबीआई के द्वारा लाइसेंस होती है, जो लोन देती है तो पैसे जमा नहीं करती है और पैसे जमा करती है तो लोन नहीं देती है, और इसको लाइसेंस कौन देता है? आरबीआई। सभी बैंकिंग सेक्टर और सभी नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनियों को लाइसेंस कौन देता है? आरबीआई। और किसके अंडर में रेगुलेट होते हैं बेटा? आरबीआई के अंडर में। बट इनके ऊपर बैंकिंग सेक्टर वाले रूल्स एंड रेगुलेशन लागू नहीं होते हैं। ओके, तो एनबीएफसी में किर्लोस्कर और किर्लोस्कर ग्रुप से क्या बन गया अभी? किर्लोस्कर कैपिटल। और इसके इंडस्ट्री के जो है वो हेड कौन थे बेटा? Mister Vimal Bhandari, mister Vimal Bhandari. चलते हैं भारत की रक्षा पंक्ति की तरफ। भारत की रक्षा पंक्ति में एक और चार चांद लग गया है। पिछली बार जब मैं था तो रशिया से मैंने आपको S-400 बताया था। क्या बताया था? S-400। इस बार भारत ने $950 मिलियन का एक कॉन्ट्रैक्ट करा रशिया के साथ, जिसमें 2 upgraded Krivak third class stealth fighter जो है वो ली जाएगी। तो देखिएगा यहां पे आपको ये याद होना चाहिए कि 3 देशों से हमारे ज्यादा संबंध है, एक यूएस से, एक रूस से, और तीसरा तो काफी चर्चा है, है ना? हाँ, राफेल है कि नहीं है? राफेल, यहां राफेल आता है, यहां पे आपका S-400 आता है बेटा, और साथ में क्या आ जाएगा आपका क्रिवाक थर्ड। और जब इसकी बात आती है तो M777 और आपाचे, ठीक है, M777 भी तो अभी इन्हीं से लिए अपन ने यूएस से, और साथ में क्या लिया बेटा? आपाचे हेलीकॉप्टर। उसके अलावा S-400 anti guided missile, और उसके बाद में क्रिवाक थर्ड, और राफेल क्या है बेटा? फाइटर। कौन है? फाइटर, जिसका विवाद चल रहा है अभी भी, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपको आ सकता है कि भारत और, जैसे अभी आया था क्वेश्चन, राफेल की डील भारत ने किसके साथ करी, तो आपका क्वेश्चन क्या होता है? फ्रांस। हो सकता है S-400 का आ जाए तो किससे के साथ करी? रूस। और क्रिवाक आ जाए तो भी किसके साथ? रूस। M777 आ जाए तो यूएस, अपाचे आ जाए तो भी यूएस। ओके, ये एक्चुअल में M777 एक कैनन है, छोटी जो है तोप है।
तो ये M777 क्या है?
आपने यदि वो बॉर्डर पिक्चर देखी हो तो बॉर्डर में जो सन्नी देओल नीचे से चलाते, बैठ के चलाते इसको, है ना, वो वाली होती है, बोरी के जो लगाते हैं बंकर्स, उसके ऊपर रख देते हैं, उसके ऊपर चलाते हैं, उसको M777 के नाम से जानते हैं। और इसको यदि और ज्यादा अच्छा आपको पढ़ना है इन सबको, अपाचे क्या है, ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है, तो अगली बार, क्योंकि इस बार तो मेरे साथ में विडंबना यह है कि मेरे को 21 दिन की current affairs कंप्लीट करनी है, इसलिए समय कम है और मेरे पास में टेक्स्ट क्या है ज्यादा। मैंने इसमें केवल ए और बी ग्रेड वाले ही आपको पढ़ा रहा हूं, सी डी तो आप खुद पढ़ लेंगे।
और अगली बार, क्योंकि मैं आर्टिकल्स हमेशा ऐड करता हूं, तो अगली बार मैंने इसको इंडिया डिफेंस को लिया है, तो अगली बार आप क्लास मिस ना करें, नहीं तो इंडिया डिफेंस का पूरा स्ट्रक्चर, ऑर्गेनाइजेशन, कौन हेड होता है, राष्ट्रपति को क्यों तीनों सेना के ऊपर हेड बताते हैं, इनके नीचे कौन, उनका पूरा हायरार्की, और उसके अलावा हमारे डिफेंस के अंदर कौन कौन से बड़े बड़े क्या क्या है, डीआरडीओ क्या करता है क्या नहीं करता है, ये अग्नि, त्रिशूल, सब मिसाइल्स के बारे में बताऊंगा आपको। और बाकायदा उसको जब दिखाऊंगा तो आप कभी भूलेंगे भी नहीं, या उसकी पिक्चर्स रहेगी, क्या रहेगी उसकी पिक्चर्स। ओके, जैसा कि अभी मैं आपके साथ में तो शेयर करूं तो अभी हाल ही के अंदर जो हमारा आईएनएस विराट है उसको म्यूजियम का दर्जा दे दिया गया, क्योंकि अभी उसको रिटायरमेंट करा था तो फालतू था, तो उसके अंदर किस तरह से उसको एक संग्रहालय का रूप दे दिया गया जहां पे कोई भी टूरिज्म जाके देख सकता है। वो था आईएनएस विराट। क्या था? आईएनएस विराट। और ऐसे हमारा जो आईएनएस विक्रांत था उसको नस्ते नाबूद करने की जो धारणा थी वो थी पाकिस्तान की, और उसके ऊपर एक मूवी बनी थी जिसका नाम है गाजी अटैक। कौन सा अटैक? गाजी अटैक। आपने गाजी अटैक देखी हो तो उसके अंदर देखना, विक्रांत को धराशायी करने की थी उस पनडुब्बी का नाम, जिसका नाम क्या था? गाजी। और अभी हमने यदि रक्षा की जब आपने बात छेड़ी बेटा, इसलिए बता रहा हूं, भारत छठा ऐसा देश हो चुका है जो जल थल नभ तीनों का वार कर सकता है, क्योंकि हम अब तक जल में नहीं थे और जल में हमारी एक सबमरीन तैयार हो चुकी है अरिहंत। कौन सी तैयार हो गई? अरिहंत। और अरिहंत दिवाली पे गिफ्ट हो गई और 3000 किलोमीटर उसकी रेंज है, और 3000 किलोमीटर अपने आप में 6000 टन वजनी और 3000 किलोमीटर रेंज, यानी आप हिंद महासागर से प्रशांत महासागर तक किसी भी जहाज को उड़ा सकते हो। तो ये चीज बताती है कि भारत रक्षा पंक्ति में आगे बढ़ रहा है। ये नए नए हथियार अत्याधुनिक जो हम देख रहे हैं, इससे पता चल रहा है कि हमारा डिफेंस काफी ज्यादा स्ट्रांग हो रहा है और खुशी महसूस कर रहा है अत्याधुनिक हथियार से। और इसका एक और मैं आपको एग्जांपल दे सकता हूं कि जो पहले बंकर्स के अंदर फैसिलिटीज नहीं होती थी, अभी देखो बंकर्स में आप पूछिएगा वो कहते हैं कि यहाँ पे एसी भी लगा हुआ है, कूलर भी लगा हुआ है, फ्रिज भी लगा हुआ है और आप एलईडी भी लगी हुई है। तो इससे पता चलता है कि हमारे डिफेंस को सभी सुविधाएं दे रहे हैं। डाउट क्लियर और not clear? और इसका बड़ा अच्छा एग्जांपल आपने भी पराक्रम पर्व देखा होगा जोधपुर के अंदर, और उससे पहले आपने हमारा डिफेंस का एक्सपो देखा होगा चेन्नई में, जहां पीएम साहब खुद गए थे। हमारा पहला डिफेंस का एक्सपो हमने करा था चेन्नई में, जहां पे अत्याधुनिक हथियारों को बताया था। यदि आप, मैं आपको जो दिखाऊंगा मैं वही तो वीडियो दिखाऊंगा, मैं कौन सा अपने बनाऊंगा, मैं वीडियो वही दिखाऊंगा वहां का। उस वीडियो में बाकायदा बताया गया था कि ये अग्नि है, इसकी इतनी क्षमता होती है, ये वो है, मतलब सब कुछ एक्सपो करके बताया था। और सबसे शानदार पहला एक्सपो था डिफेंस का जो चेन्नई में करा गया था, जहां कौन गए थे? हमारे पीएम साहब। 2018 की बात है ये बेटा, कब की बात है? 2018 की। Now come to the next.
अच्छा लगने लायक क्वेश्चन है, देखिएगा 5 राज्यों में जब चुनावी घोषणा हो चुकी है तो चुनाव में कोई भी इंडिविजुअल और कॉर्पोरेट अपनी पार्टी को चंदे के रूप में पैसा दे सकता है। तो पहले जो होता था वो पैसा आप कितना भी दो, लेकिन अभी मोदी जी ने इलेक्ट्रल बॉन्ड जारी कर दिए और ये कहा कोई भी व्यक्ति 2000 रुपए से ज्यादा कैश नहीं दे सकता और 2000 से ज्यादा यदि अपनी पार्टी को चंदे के रूप में राशि देता है तो उसको चुनावी बॉन्ड परचेज करने पड़ेंगे। ये चुनावी बॉन्ड एसबीआई की किसी भी ब्रांच में मिल जाएंगे। फिलहाल अभी जो है एसबीआई की जो हमने ली है वो 10 ज्यादा ब्रांच है बेटा, 29 ब्रांचों में है ना। कितनी ब्रांचों में? 29 ब्रांचों में। और ये 10 दिन के लिए होते हैं। कितने दिन के लिए होते हैं? 10 दिन के लिए। ये बियरर होते हैं। बियरर का मतलब इसमें नाम नहीं लिखा जाता, लेकिन क्वेश्चन ये आता है कि कितने रुपए से ज्यादा आप यदि किसी पार्टी को चंदा देते हैं तो आपको इलेक्ट्रल बॉन्ड खरीदने पड़ेंगे 2000 से ज्यादा। और इसका ड्यूरेशन क्या होता है? 10 दिन। और ये बॉन्ड होते हैं बियरर, ये किसी के रजिस्टर्ड नहीं होते हैं। क्या होते हैं? बियरर। और 10 दिन बाद में यदि वो उसको कैश में कन्वर्ट नहीं कराता है तो उस पैसे को पार्टी को डोनेट मान लिया जाता है। और 10 दिन में चाहे तो इसको एक दूसरे से ट्रांसफर भी किया जा सकता है, क्योंकि बियरर को आप कहीं पे भी ट्रांसफर कर सकते हो क्योंकि रजिस्टर्ड तो है ही नहीं। तो क्वेश्चन आ सकता है। और ये छठा इशू है। कौन सा इशू है? छठा। ये भी क्वेश्चन आता है। 6 ट्रेंच ऑफ इलेक्ट्रॉनिक बॉन्ड अभी 10 दिन के लिए इशू कर दिया गया बेटा। फाइनेंस मिनिस्टर ने इसको घोषणा करी है। ये इलेक्ट्रल बॉन्ड कहलाते हैं, जो कि आप कैश में डोनेशन ना देके ऑल्टरनेट तरीका हो गया कि आप बॉन्ड के द्वारा किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को आप पैसा डोनेट कर सकते हैं, है ना, जिसको पॉलिटिकल फंडिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Political funding. और इसमें ट्रांसपेरेंसी रहे, यानी आम जनता भी ये देखे कि यदि किसी ने पैसा दिया है तो लीगल दिया है, इलीगल नहीं दिया है, क्योंकि इसमें बाकायदा आपका जब ले रहे हो बॉन्ड तो लीगल हुआ ना बेटा, और कैश तो इलीगल ही कहलाता है, तो आप भी जानते हो। तो इसलिए ये एसबीआई ब्रांच से दिया जाएगा। और इसका 6 फेज है बेटा जो सेलिंग के लिए स्टार्ट हो चुका है। और ये इलेक्ट्रॉनिक बॉन्ड जो है वो 29 ऑथोराइज ब्रांचों में मिल रहे हैं। उसके बाद चलते हैं बेटा एक और बड़ा अचीवमेंट। देखिएगा मैं आपको अचीवमेंट को वापस इसलिए याद दिला रहा हूं। सबसे पहले हमने 99 देखे थे रोजर फेडरर के। मैं आपको ये क्यों याद दिला रहा हूं, आप देखिएगा एक प्लेयर्स को इतनी मेहनत करनी पड़ती है और इतने 40 साल उम्र है सर की, और 40 साल की उम्र में 100वां अचीवमेंट कर रहे हैं। कौन सा अचीवमेंट कर रहे हैं? 100वां। इसके अलावा MC Mary com 5 बार वर्ल्ड चैंपियनशिप, उसके बाद में 19 टाइम वर्ल्ड चैंपियंस कौन? पंकज अडवाणी। और पहले भारतीय जिन्होंने एशियन स्नूकर टूर इवेंट जीता, बिलियर्ड्स खेलते ना सर। उसके बाद यदि मैं चलता हूं तो बजरंग पूनिया, जो कि अभी पहलवान में सबसे वर्ल्ड के नंबर 1 रैंकिंग के ऊपर चल रहे हैं। इसके अलावा विराट जी कोहली को कौन भूल सकते हैं, जिन्होंने 10,000 रन पूरे कर लिए और सचिन तेंदुलकर का रिकॉर्ड तोड़ा। और इस बार तो 92.5 की एवरेज से खेल रहे हैं 1000 रन में। तो 1000 रन में उनकी स्कोर क्या है? 92.5। हर मैच में सैकड़ा मार रहे हैं, हर मैच में क्या मांग रहे हैं? सैकड़ा। और इसका बड़ा अच्छा एग्जांपल देखा था आपने, इंडिया और वेस्ट इंडीज की ओडीआई में मैन ऑफ the series कौन रहे? विराट कोहली। कौन रहे? विराट कोहली। और ऐसा ही एग्जांपल मैं आपको रोहित शर्मा का बताता हूं। रोहित शर्मा देखिएगा, छक्के मारने में केवल क्रिस गेल और शाहिद अफरीदी आ गए, क्रिस गेल और शाहिद अफरीदी हिटमैन के नाम से जानते हो। और हरमनप्रीत कौर को कौन भूल सकता है? अब भी देखिएगा इन्होंने न्यूजीलैंड के खिलाफ क्या मारा, पहला शतक T20 में। और ऐसे यदि आप मिताली राज को कैसे भूल सकते हो, उसने तो सबको ही पीछे कर दिया, कोहली को भी कर दिया और साथ में किसको कर दिया, रोहित को भी कर दिया। आज यदि आप फ्रंट देखते हो तो उसके ऊपर क्लियर क्या फोटो आई है, मिताली राज की। तो ये चीज पता है क्या बताती है? ये मेरे कहने का तात्पर्य है कि ये लोग अपने गेम में इतना प्रैक्टिस करते हैं, इतना फोकस करते हैं, इतना फोकस करते हैं कि इनके मन में ये होता है कि इस बार मुझे गोल्ड से नीचे नहीं लाना है। तो यहां पे मैं ये चीज आपके लिए कह रहा हूं, आपके लिए भी तो ये कॉम्पिटिशन है, चाहे वो current affairs हो, चाहे मैथ हो, चाहे कंप्यूटर हो, चाहे अदर सब्जेक्ट कोई भी हो। तो आपको तो हर को क्रैक करना है ना। आप यहाँ पढ़ने थोड़ी ना आते हो, आप तो एग्जाम क्रैक करने के लिए आते हो। और जैसे मैं पढ़ाता हूं और जैसे आप मेरी क्लास को देते हो वरीयता, वैसे सभी को दो, क्योंकि एग्जाम में सभी इक्वल है। क्योंकि कंप्यूटर भी उतने मार्क्स लेके आएगा, current affairs भी वही आएगी, बैंकिंग भी वही आएगी। तो आप कॉन्सेंट्रेट करो और अचीवमेंट करने के लिए प्रैक्टिस कंपलसरी है। यदि प्रैक्टिस ना होती तो इन छुट्टियों में मैं अलग से तैयार नहीं करता। मैं तो अभी जो आपके हाथ में है वो पढ़ा के रेडी होकर फ्री हो जाता, अब तक तो मैं फ्री हो जाता ना। बट मैं इन दिवालियों की छुट्टियों में इनको बनाता रहा। मुझे पता है कि मैं जैसे ही जाऊंगा तो मुझे 21 दिन के एक साथ पढ़ानी पड़ेगी, और मेरे बच्चे के ये क्वेश्चन आ गया तो मेरा बच्चा इसमें फेल नहीं होना चाहिए। उसके तो 40 क्वेश्चन आते हैं तो 40 के 40 सही होने चाहिए। मैं 39 के लिए मेहनत करता ही नहीं हूं, मैं मेहनत करता हूं 40 के लिए। और मेरी जैसे मैं कहता हूं बेटा बनो, और ये सब बनता है जब आप अच्छे टीम कैप्टन के साथ खेलते हो। जैसे अभी बैठे थे ना स्टूडेंट के रूप में, तो वो लोग भी दिवाली के दिन बैठे बैठे मैं देख रहा था यूं कर रहे थे यहाँ पे मैथ के अंदर, तो उनसे मैंने कहा कि ये देखो ये दिवाली के दिन यहाँ बैठे हैं अभी भी, समझ रहे हो आप। तो वैसे आता कि जब ये कर सकते हो तो हम क्यों नहीं कर सकते, और जब मैं कर सकता हूं तो आप कर सकते हो। इस दुनिया में सबसे ईजी है पढ़ाई करना और सबसे कठिन है बैठे रहना। बैठे कैसे रह सकता है इंसान, पढ़ाई करते रहनी चाहिए। मैं इनको ये इसलिए बता रहा हूं, देखो ना, पहला भारतीय, क्या इनसे पहले गीत सेठी नहीं थे? लेकिन नहीं बने, उन्होंने जीती नहीं एशियन स्नूकर टूर इवेंट। अभी सौरभ जी को ले लो, सौरभ जी ने भी नहीं जीती, लेकिन उन्होंने वर्ल्ड चैंपियन जीती है। क्या जीती इस साल की? बहुत बड़ा कीर्तिमान करा है सौरभ जी कोठारी ने। सौरभ जी कोठारी ने वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप जीती है बेटा, जो यूके में हुई थी। कहां हुई थी? यूके। और सर ने अभी एशियन स्नूकर जीती है जो चाइना में हुई थी। कहां हुई थी? चाइना। और चाइना के खिलाड़ी को हराया, देखो जूरिटी को। किसको हटाया? जूरिटी। तो ये जो मैं शब्द बोल रहा हूं तो आपको याद होने चाहिए कि ये खिलाड़ी कौन सा गेम खेलता है। जैसे गीत सेठी आ जाए, सौरभ कोठारी आ जाए, या आपका पंकज अडवाणी आ जाए, ये सब क्या खेलते हैं बेटा? स्नूकर्स, जिसको आप बिलियर्ड्स के नाम से जानते हैं। चलते हैं एक और देखते हैं। ये इंडिया जापान का मिलिट्री एक्सरसाइज मैंने आपको बता दिया था जो मिजोरम में चल रहा है, इसका नाम क्या है बेटा? धर्म गार्जियंस। क्या नाम है? धर्म गार्जियंस। याद करने की ट्रिक क्या होगी बेटा, इधर देखिएगा, इंडिया का गार्जियंस कौन है? जापान। जब चाहो जब लोन दे देता ना, मोदी जी जाते हैं फट लोन दे देते हैं, तो हमारा गार्जियंस कौन है? जापान। और दोनों धर्म की रक्षा के लिए तो काम कर रहे हैं, हमारे पीएम साहब हो चाहे शिजो आबे हो, तो हमारे गार्जियंस जो धर्म की करेंगे वही मजे करेंगे। मजे से क्या बनेगा? मिजोरम। मजे से क्या बनेगा? मिजोरम। ओके, चलते एक और WHO की तरफ। ये हो गया था, वापस रिपीट हुआ है। ये एक और एग्जाम्पल आपके सामने, अपने करियर का कौन सा कर रही है? तरवा 13th mister madam Simona Biles. ये मैडम सिमोना बाइल्स है जो यूएसए से बिलोंग करती है बेटा, जिम्नास्टिक है, और इन्होंने वर्ल्ड जिम्नास्टिक चैंपियनशिप जो कहां हुई थी? दोहा कतर। ये क्वेश्चन आते हैं, अपन तो सोचते हैं T20 पूछेगा जो वेस्ट इंडीज में चल रहा है, महिला T20 world cup कहां चल रहा है, हो सकता है ये भी क्वेश्चन आ जाए, तो आसान होता है। लेकिन क्वेश्चन जो टिपिकल बनते हैं वो ऐसे बनते हैं कि वर्ल्ड जिम्नास्टिक चैंपियनशिप कहां खेली गई? दोहा कतर। और दोहा कतर में इन्होंने 13वां करियर गोल्ड जीता है जो कि यूएसए की है, जिसका नाम क्या है बेटा? सिमोना बाइल्स। ये भी लगता है बेटा हिस्ट्री रची है ना इन्होंने भी। ये 99, उसके बाद 5, 5 के बाद में अभी आपने पंकज अडवाणी जी का देखा, उसके बाद 13 नंबर ये देखा, या बजरंग पूनिया का आप रिकॉर्ड देख रहे हैं। ये सब ये बताती है खिलाड़ी कितनी मेहनत करते होंगे। अच्छा, हमारी जिम्नास्टिक का क्या नाम है जो कि 0.04 से रह गई थी ओलंपिक में? दीपा कर्माकर। लेकिन अभी उन्होंने गोल्ड जीत लिया, वो थी तुर्की में। कहां पे आयोजित हुई थी? तुर्की में। चलते हैं एक और एक किताब अभी AR Rahman sir के ऊपर बनाई गई जो उनकी बायोग्राफी है बेटा, जिसका नाम रखा है notes of a dream, notes of a dream. और इसको लॉन्च करिए बेटा कृष्णा त्रिलोक ने। किसने करी है? कृष्णा त्रिलोक ने। हमने ट्रिक क्या बनाई है देखिएगा, मैंने डिस्क्लेमर पहले बोल दिया है इसलिए तो हमने ट्रिक भी यही बनाई है। हमने ट्रिक ये कहा, नोट्स कर लो, आपका सपना जब ही साकार होगा जब आप जय श्री कृष्णा लिखोगे। जैसे बूढ़े लोग क्या करते हैं, नाम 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 की किताब लिखते ना, तो आपका सपना तभी पूरा होगा जब आप जय श्री कृष्णा बोलोगे। क्या बोलोगे? जय श्री कृष्णा। और ये मैं किनको बोल रहा हूं? AR Rahman sir को। AR Rahman sir को जय हो। आपको पता हो ऑस्कर जीतने वाले, और आपको पता हो तो सिक्किम के ब्रांड एम्बेसडर, और कहां से बिलोंग करते हैं? अजमेर से। अजमेर कुंदन नगर, इनका बंगला कहां पर है? अजमेर कुंदन नगर में है कि नहीं? जय हो ऑस्कर। चलते हैं अनुपम खेर की तरफ, जो मैंने आपको बताया बेटा डिस्टिंग्विश्ड फेलो अवार्ड किसने जीता? अनुपम जी ने। और ये थर्ड इंडिया ग्लोबल समिट कहां पे आयोजित हुई थी बेटा? बॉस्टन यूएस में। कहां पे आयोजित हुई थी? बॉस्टन यूएस में। एक और किताब को देखते हैं बेटा जो कि माउथ कैंसर के ऊपर बनाई है, जिसका नाम है अरिव्यू। क्या है? अरिव्यू। अपन अरिव्यू नहीं करके रिव्यू कर लेंगे, रिव्यू लेते ना, रिव्यू DRS, तो रिव्यू कर लेंगे। भैया कैंसर है या नहीं है बताओ। तो कहा भैया यदि ये मुरली बजाएगा तो कैंसर तो 100% होगा। मुरली बजा रहा ना, तो मुरली मुंह से बजाई जाती ना, अब मुंह से मुरली बजाएगा तो इसको क्या हो जाएगा? कैंसर। तो बस यही करना, रिव्यू की जगह आरव्यू, तो रिव्यू लो कि इसको कैंसर है या नहीं है। तो पता चला ये तो मुंह से क्या बजाता है? मुरली। मुंह से क्या बजाता है? मुरली, इसलिए इसको क्या हो गया? कैंसर। इजी और टफ? इजी। देखिएगा आपको वो नोट्स ऑफ ए स्टोरी या नोट्स ऑफ ए ड्रीम जो होगी ना, वो आपको ऐसी याद होगी कृष्णा के नाम से। और ये किस तरह से नाम होगी? मुरली। सर मुरली बजाता था मुंह से, एम से मुरली, एम से माउथ, इसलिए उसको क्या हो गया? कैंसर। इसलिए रिव्यू लो कि हुआ या नहीं हुआ। इसमें मेरा एक क्वेश्चन आता है, 7 नवंबर के दिन कौन सा डे मनाया जाता है? कैंसर अवेयरनेस डे। क्योंकि कैंसर की बात चली ना बेटा, इसलिए कैंसर अवेयरनेस डे कब मनाया जाता है? 7 नवंबर। आपको मेरी आवाज पीछे तक आ सकती क्या? ऐसा तो नहीं है कि डिस्ट्रैक्ट कर रहा है? श्योर? ओके, देखिएगा क्या था, क्योंकि अगले दिन डिमोनेटाइजेशन था ना बहनों और भाइयों, 8 तारीख को था ना, राम राम करने आ सकते थे भाई, राम राम बोलते ना अपन, दिवाली का राम राम सा, वो राम राम करने आ जाते तो भारी पड़ जाता, फिर करते बहनों और, ठीक है। तो इस बार दिवाली को सबको क्या हो गया था? कैंसर, क्योंकि अगले दिन डिमोनेटाइजेशन की कौन सी वर्षगांठ थी, और ऐसे अभी सर्जिकल स्ट्राइक की कौन सी थी, जहां पे पराक्रम पर्व कहां मनाया गया? जोधपुर, जहां पे तीनों सेनाओं के हेड, साथ में डिफेंस मिनिस्टर और साथ में हमारे पीएम साहब कहां आए थे बेटा? राजस्थान जोधपुर, राजस्थान जोधपुर। एसएस देशवाल, ये फोर्स का क्वेश्चन है, लग सकता है बेटा। आईटीबीपी, जिसको हम बोलते हैं बेटा इंडो तिब्बतियन बॉर्डर पुलिस, ये अक्टूबर 24 1962 के दिन बनाई गई थी। देखो 24 अक्टूबर आते दिमाग में यूएन डे आ जाना चाहिए और टीवी डे भी आ जाना चाहिए, क्योंकि TV day sorry polio day, कौन सा day? Polio day. Polio day भी कब आता है? 24 अक्टूबर को। यूएन डे भी कब आता है? 24 अक्टूबर को। और आईटीबीपी डे भी कब आता है? 24 अक्टूबर को। तो 24 अक्टूबर 1962 को जब चाइना ने हमारे ऊपर अटैक करा था, क्योंकि 62 में चाइना ने क्या करा था? अटैक, इसलिए आईटीबीपी की स्थापना हुई थी। और इसके अंदर अभी नए डीजी कौन बनाया गया? एसएस देशवाल। देशवाल सर ने रिप्लेस कराया बेटा आर के पचनंदा सर को। और देशवाल सर इसके अलावा अभी एडिशनल चार्ज और संभाल रहे हैं बेटा डीजी का, जो है एसएसबी का। किसका है बेटा? एसएसबी। हमने कैसे याद करा? देखो बड़ा इजी करा, सर का नाम देशवाल है तो हमने कहा इंडिया और तिब्बत दो देश है, इंडिया और तिब्बत क्या है? दो देश, तो उससे देश से क्या हो जाएगा? देशवाल। आईटीबीपी में हेड कौन बनाए गए? देशवाल। कौन बनाए गए? देशवाल।
अशोक कुमार गुप्ता लगने लायक क्वेश्चन है, इको का क्वेश्चन है, CCI, competition commission of India. पहले इसको जानो, ये कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया क्या होता है। एक्चुअल में 1969 के अंदर एक एक्ट आया था, इसका नाम था MRTP act, monopolistic restricted trade practices, जिसका मतलब यह था कि कोई भी कंपनी एकाधिकार नहीं कर सकती। उसको प्रतिबंध करने के लिए एक्ट लगाया गया था इंदिरा गांधी जी के कार्यकाल के अंदर। तो MRTP आया था, एकाधिकार नहीं कर सकती, नहीं तो क्या होता, धनाढ्य वर्ग एकाधिकार कर लेता और दूसरे लोग पनप नहीं पाते और मार्केट में पोजीशन हो जाती मोनोपोली की। किसकी हो जाती? मोनोपोली की, यानी जिसकी लाठी और उसकी भैंस। तो इससे वेल्थ जो होती उसकी डाइवर्सिटी क्या होती, ज्यादा। तो MRTP act इसलिए लाया गया था 1969 में कि कोई भी उद्योग में सिंगल मोनोपोली नहीं कर सकता। ये एक्ट आगे चलता गया और इसको अबलिश किया गया 1991 में, और उसके बाद में जो है फेयर कॉम्पिटिशन एक्ट आया था 1993 में। फिर उसी एक्ट को कन्वर्ट करके कमीशन बना दिया गया 2003 में। 2003 में कमीशन बना है जिसका नाम है CCI। CCI को बोलते हैं कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया। इसका मतलब ये होता है कि कोई भी कंपनी आपस में प्राइस वार नहीं कर सकती। जैसे अभी ट्रेड वार चल रहा है ना, China and US, China and US, cold war होता है आपका यूएस और रशिया, और अभी ट्रेड वार जो चल रहा है ये खतरनाक होता है, ध्यान रखना। जहां जिस देश के अंदर मेजर इंपोर्टर और मेजर एक्सपोर्टर के बीच में ट्रेड वार चल जाए ना, तो वो देश जो बीच वाला होता है ना वो मर जाता है। जैसे इंडिया, इंडिया का मेजर इंपोर्टर कौन है? चाइना, और मेजर एक्सपोर्टर कौन है? यूएस। और दोनों आपस में क्या कर रहे हैं? Trade war. और ट्रेड वार के चक्कर में हमारा डॉलर मजबूत होता जा रहा है, रुपया गिरता जा रहा है। एक ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि अभी डॉलर आगे बढ़ रहा है और रुपया गिर रहा है, यानी इंडियन करेंसी डेप्रिशिएट हो रही है और डॉलर क्या हो रही है? एप्रिशिएट। तो इसमें एक आप ये भी एक रीजन दे सकते हैं कि जो आपका ट्रेड वार चल रहा है between the China and US, ये दे सकते हैं। पेट्रोल का और दूसरा दे सकते हैं कि अब ईरान से जो पेट्रोल आ रहा है उसके बाद में पेट्रोल रेट क्या हो जाएगी? डाउन। नहीं तो पहले प्रतिबंध था ना, और अब ईरान से पेट्रोल आएगा तो सस्ता आएगा, दूसरा रीजन। और तीसरा रीजन आप दे सकते हैं कि सबसे ज्यादा हमारे यहाँ पे पेट्रोल को इंपोर्ट किया जाता है, हमारे यहाँ पे पेट्रोल निकलता नहीं है। और रीजन दे सकते हैं कि इसको जीएसटी में शामिल नहीं किया गया है। ये रीजन होता है जिसकी वजह से पेट्रोल के दाम बढ़ रहे हैं। इसलिए हम इसका ऑल्टरनेट लेके आ रहे हैं ना, इथेनॉल, बताया था ना आपको, बिल्कुल सही है। तो अशोक कुमार गुप्ता इसके सीसीआई के क्या बने? हेड। अब देखो कैसे याद करते हैं अशोक कुमार गुप्ता, पुराने जमाने के हीरो अशोक कुमार। अब अशोक कुमार क्या कंपटीशन लेंगे आजकल, नए हीरो से ले सकते हैं क्या? वो तो है ही नहीं इस दुनिया में, ठीक है। तो सीसीआई। मानसी गुलाटी, इन्होंने भी एक किताब लिखी है yoga and mindfulness, yoga and mindfulness. देखिएगा ऐसी किताब ज्यादा आती है। हमने आपको क्या ट्रिक बताई इधर देखिएगा, मन से योगा करो नहीं तो लाठी की पड़ेगी, है कि नहीं? मन से क्या करो? योगा, नहीं तो लाठी की पड़ेगी तो गुलाटी। मन से योगा करो, अब पता चला आपका, आप तो माइंडफुलनेस है, माइंड में तो और बातें चल रही है और योगा करने बैठ गए। तो मैंने कहा माइंडफुलनेस मत हो, मन से क्या करो? योगा, नहीं तो क्या पड़ेगी? लाठी। लाठी से क्या हो जाएगा? गुलाटी।
अभी हमने एक यूनियन मिनिस्टर को खो दिया है बेटा, अनंत कुमार, और उनकी जगह नए नरेंद्र सिंह तोमर को बना भी दिया है। नरेंद्र सिंह तोमर और सदानंद गौड़ा, ठीक है बेटा। तो नरेंद्र सिंह तोमर और सदानंद गौड़ा रिप्लेस हो गए अभी। तो पहले यूनियन मिनिस्टर की साइड चलते जो पार्लियामेंट्री अफेयर्स देखते थे, केमिकल एंड फर्टिलाइजर्स, जो कि बेंगलुरु से बिलोंग करते थे, और इनका लंग कैंसर की वजह से HN अनंत कुमार का क्या हो गया, देहांत। ये बीजेपी लीडर थे बेटा, अब इस दुनिया में नहीं है। लेकिन इस मिनिस्ट्री के खाली होने के बाद जो सदानंद गौड़ा और उसके अलावा नरेंद्र सिंह तोमर को मिनिस्ट्री दे दी गई। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट, बिन्नी बंसल /MeToo, आपको पता हो तो #MeToo, #MeToo अभियान के तहत आप भी आ गए लपेटे में, जिसका नाम क्या है, बिन्नी बंसल। फ्लिपकार्ट 2007 में बनी थी, बिन्नी बंसल और सचिन बंसल के द्वारा इसको बनाया गया था। और सबसे बड़ा जो एक्वाइजेशन था वो यही था $60 बिलियन का, जो कि वॉलमार्ट ने खरीदा था। किसने खरीदा था? वॉलमार्ट। अल्टीमेटली इन्होंने रिजाइन दे दिया, रिजाइन लिया गया बिन्नी बंसल से, और अब ये चार्ज किसको मिल गया बेटा, केके को। केके बोले तो कल्याण कृष्णमूर्ति। ये क्वेश्चन लगता है कल्याण कृष्णमूर्ति, फ्लिपकार्ट के सीईओ एमडी कौन है, कल्याण कृष्णमूर्ति। ओके, और $60 बिलियन का एक्वाइजेशन था इंडिया की फ्लिपकार्ट का और यूएस की जो है वॉलमार्ट का। किसका? वॉलमार्ट का। पीएम मोदी साहब ने एक और हिस्ट्री लिख दी है बेटा, और वो रखी है बनारस में। बनारस के अंदर इन्होंने कुछ प्रोजेक्ट स्टार्ट करे जो कि 2400 करोड़ के थे, जिसमें से सबसे बड़ा नेशनल हाईवे और inland water way terminal on river Ganga, Varanasi to Haldia, Varanasi to Haldia, यानी गंगा के अंदर चलने वाला पहला विसिल्स स्टार्ट कर दिया। ऐसे 17 विसिल्स स्टार्ट किए जाएंगे। ये कंटेनर लेके गंगा के रास्ते बनारस से कहां जाएगा? पश्चिम बंगाल हल्दिया, पश्चिम बंगाल हल्दिया। तो इसमें क्वेश्चन आ सकता है, देश का पहला इनलैंड वाटरवे टर्मिनल कहां चलाया गया या विसिल्स कहां से कहां चलाया गया? तो आपका आंसर क्या होगा? हल्दिया टू बनारसी, बनारस, हल्दिया टू बनारस। और सर यहीं के एमपी है, सर बनारस के तो एमपी है। Okay, now we come to the next. Indian mountaineer है बेटा, जिनका नाम है सत्यरूप सिद्धार्थ। ये पहले ऐसे भारतीय बने हैं जिन्होंने विश्व की द्वितीय चोटी के ऊपर अपनी विजय प्राप्त कर ली, जिसका नाम है बेटा माउंट ग्लीव। ये पपुआ न्यू गिना में, कहां पर है? पपुआ न्यू गिना के अंदर। एक और देखते हैं और बेचरी जो है स्टैनली। आप जो कॉमिक्स पढ़ते हैं, मार्वल कॉमिक्स, जिसके के स्पाइडरमैन, आयरन मैन, इनके है स्टैनली, अब इस दुनिया में नहीं है स्टैनली। कुछ क्वेश्चंस है, पहले उसको कंप्लीट करेंगे और उसके बाद आप वाली पे आएंगे। आप वाली current affairs.
आ जाइए। इंडिया फर्स्ट जस्टिस सिटी कौन सी है? अमरावती। कौन सी है? अमरावती। अमरावती को पहला जस्टिस सिटी बनाया गया बेटा इंडिया का। लगने लायक क्वेश्चन है। किसकी राजधानी है बेटा? वेरी गुड, राइट बेटा, 100% राइट, आंध्र प्रदेश। ओके, INS Virat अभी बताया था मैंने आपको, museum cum marine adventure centre किसको बनाया गया? INS Virat को। अच्छा क्वेश्चन है। Financial stability and development council के अंदर कौन होता है बेटा? Finance minister. Director general ITPB के देशवाल, देशवाल। 1 नवंबर के दिन किसने अपना स्थापना दिवस नहीं मनाया? झारखंड और छत्तीसगढ़ का एक दिन है ना, बिल्कुल सही। पार्शियल क्रेडिट एनहांसमेंट। आईबा के अभी नए प्रेसिडेंट बन गए बेटा जो है मिस्टर गफूर रखीवो। कैसे याद करते हैं? बड़ा इजी तरीका बनाया, देखो गफूर से अपन ने बनाया गप्पे। यदि एसजी में आके गप्पे लड़ाओगे तो बॉक्सिंग पड़ेगी, एसजी में आके गप्पे लड़ाओगे तो क्या पड़ेगी? बॉक्सिंग। वो गप्पे से गफूर ही निकलेगा आपसे। ये अच्छा क्वेश्चन है। चाइना ने पहला एआई बना दिया जो कि मेंस की इसकी फोटो दी गई है। शी जिनपिंग में भी यही शब्द आता है ना, तो इससे शब्द आपका है शिनोवा। सीसीआई के कौन बने बेटा है? 65 केजी में किसने नंबर 1 करा है? देखो यहां बजरंग पूनिया सर के कुछ 2018 के मैं अचीवमेंट लिख रहा हूं, है ना, जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। हो सकता है इसमें से कौन सा क्वेश्चन क्या आता है, बजरंग पूनिया ने कौन सा नहीं जीता या कौन सी प्रतियोगिता में क्या जीता, क्वेश्चन ये आ सकता है ना। पहले चलते एशियन चैंपियनशिप 20 के, 20 के कहां है? उलान बटर, उलान बटर सर ने यहां पे ब्रॉन्ज जीता। ये सब 40 65 केजी है बेटा। और सर कहां से बिलोंग करते हैं? हरियाणा से। प्लीज don't argument, ठीक है, प्लीज। चलते हैं नेक्स्ट। उलान बटर के बाद अपन चलते हैं। अब आपको बताना है, मैं तो केवल यहां का बोलूं, कॉमनवेल्थ Gold Coast, very good बेटा, गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया, गोल्ड क्या जीता सर ने यहां पे? Gold. Asian game Jakarta Indonesia, gold. World championship, world championship Budapest, कहां थी? Budapest, Hungary. Sir ने क्या जीता यहां? सिल्वर। अब बताइए कोई यदि एक साल में, अभी एक साल खत्म होने वाले में भी समय बाकी है, और यदि इतना अच्छा अचीवमेंट ले ले, 2 गोल्ड 1 सिल्वर 1 ब्रॉन्ज, तो बंदा फर्स्ट पे आएगा या नहीं आएगा? आएगा, ठीक है। तो अभी बजरंग पूनिया सर के बारे में पूछ सकते हैं, रेसलर है, 65 kg के अंदर खेलते हैं, हरियाणा से। 2018 के अचीवमेंट पूछ सकते हैं, किस किस प्रतियोगिता में क्या क्या जीता, तो ये चीज आपको याद होनी चाहिए। वर्ल्ड कॉमनवेल्थ और एशियन गेम जैसी बड़ी प्रतियोगिता में तो आपने क्या जीता है? गोल्ड। और वर्ल्ड चैंपियनशिप के अंदर आपने क्या जीता है? सिल्वर, जो कहाँ आयोजित हुई थी? बुडापेस्ट हंगरी में। और 20 के जो उलान बटन की राजधानी है, वहां पे इन्होंने क्या जीता बेटा एशियन चैंपियनशिप में? ब्रॉन्ज। डाउट क्लियर और not clear? Okay. M777 US, okay. Anant Kumar, ministry of parliament affairs. और अब इनकी जगह कौन आ गए? Narendra Kumar Tomar. What is the theme of 2018 world science day, जो कब होता है? 10 तारीख को, 10 नवंबर, 10 नवंबर। इसका होगा साइंस है ह्यूमन राइट्स, साइंस है ह्यूमन राइट्स। जवाहरलाल सरेन, अच्छा क्वेश्चन है। देखिएगा फ्रांस का हॉनर अवार्ड होता है नाइट ऑफ the legion, ये किसको दिया गया? जवाहरलाल सरेन। आप भूल भी जाओ तो जवाहरलाल नेहरू याद कर लेना भाई। राफेल की डील करने के लिए मोदी जी नहीं गए थे, जवाहरलाल नेहरू गए थे, क्योंकि फ्रांस है ना, इसलिए। 7 नवंबर नेशनल कैंसर डे। ये क्वेश्चन मेरा है। पहली महिला वुमेन से बेटा Snehlata Srivastava, new secretary general of Lok Sabha Snehlata Srivastava, first women से बेटा। यहां मेरे दो क्वेश्चन आपसे, लोकसभा स्पीकर कौन है? हैं? सुमित्रा महाजन।
कहां कांग्रेस को लेके आ रहे हो? उसके बाद नेक्स्ट, राज्यसभा के अध्यक्ष कौन होते हैं? उपराष्ट्रपति, राइट। और अभी नया वाइस चेयरमैन किसको बनाया गया? हरिवंश नारायण सिंह, बिल्कुल सही बेटा, हरिवंश नारायण सिंह, राइट है बेटा। SIMBEX Singapore, Bay of Bengal, Bay of Bengal. Ayurveda day ध्यान रखना, धनतेरस के दिन मनाया जाता है और इस बार 5 नवंबर को था। Ayurveda for public health. Ekana stadium, Rohit Sharma ने क्या मारा था? शतक। यूपी, लखनऊ, आदित्यनाथ योगी ने इनका नाम चेंज कर दिया ना, अटल बिहारी वाजपेयी अवार्ड है ना, आपका स्टेडियम कर दिया। आपको पता हो तो भी यूपी में कुछ चेंजेस हुए, क्या क्या हुए उनको देखते हैं। सबसे पहले मुगल सराय, मुगल सराय क्या हो गया? दीनदयाल उपाध्याय। ओके, प्रयाग काशी, इलाहाबाद। एकाना स्टेडियम, अटल बिहारी वाजपेयी। ये कल यूपी यूपी की बात है, तो इसमें आपका क्वेश्चन आ जाएगा लखनऊ। और इंडिया वेस्ट इंडीज का यहाँ पे T20 Diwali के एक दिन पहले 5 तारीख को खेला गया था, खेला था ना, जिसमें रोहित ने क्या मारा था? शतक। अच्छा क्वेश्चन है। लेटर ऑफ क्रेडिट ब्लॉकचेन के द्वारा रिसीव करने वाली पहली कंपनी कौन बनी है? Reliance Industry. Sports journalist is the author of the book the fire burns blue, a history of women's cricket in India. इसके लिखने वाले हैं मिस्टर करुणे केशव। करुणे केशव। पता है आज की में क्या है, सब किताबों के आगे मुरली, केशव, कृष्णा है ना, ये इंपैक्ट है उस सीरियल का जो भी चल रहा है, उसी का तो चल रहा है। ये इंपैक्ट देखिएगा, सब किताब के आगे यही नाम आ रहा है, केशव, मुरली, कृष्णा, है कि नहीं? कौन है बेटा? यूएस से। और ये पीसीआई वापस रिपीट है, पार्शियल क्रेडिट इनहेंसमेंट। अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा। रोम फिल्म फेस्टिवल 2018 में मेरे प्यारे प्राइम मिनिस्टर, और ऑस्कर 2019 के लिए
Village rockstar.
Village rock star Rima Das. Madan Lal Khurana जो अभी एक्सपायर हो गए बेटा, दिल्ली के कौन थे? सीएम। और राजस्थान के क्या थे? गवर्नर। इन्फोर्समेंट डिपार्टमेंट किसके अंडर में काम करता है? Ministry of finance, ministry of finance के में। सियोल पीस प्राइज एक को ही मिल सकता है जिसको ग्रीन अवार्ड है, Narendra Modi. Which Indian scientist will be the honoured with the ICFAI World Agriculture Prize? MS Swaminathan. ध्यान रखना फर्स्ट एवर है, इसलिए क्वेश्चन आएगा।
दुर्जाबा थर्ड किनके मध्य खेला गया बेटा? रशिया पाकिस्तान। इसकी ट्रिक होती है, जैसे आपके लिए तो वो दुर्जाबा है, मेरे लिए दोगला। दोगले कौन होते हैं? ठीक है ना, प्लीज शूट होता ना, अच्छा नहीं लगता भैया, काट देना ना, अच्छा नहीं लगता, मेरी छवि के ऊपर खराब होता है। वापस है ये वाला अच्छा था ना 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 ना, यूके। एशिया के आ जाए तो पंकज अडवाणी। बारीकी देखना, क्वेश्चन गलत हो जाएगा, नहीं तो इसमें अधिकतर पंकज अडवाणी करेंगे। वह एशिया वाली आए बेटा, चाइना में जो हुई थी जिसमें जी रूटी को हराया था, उसमें पंकज अडवाणी आएंगे। और इसमें बेटा ध्यान रखना, बिलियर्ड चैंपियनशिप वर्ल्ड होती है यूके वाली, तब आपको क्या लिखना है? सौरभ कोठारी। ये दोनों क्वेश्चन आने के चांसेस हैं, ठीक है बेटा। IIT Madras, Jair Bolsonaro, Malala Yousafzai. 10,000 score ODI में, 1000 रन स्कोर 11 इनिंग में, 92.5 का स्कोर है, ठीक है ना। और ऑल are correct. Birthday आता है 5 नवंबर को, जिसको हम सुनामी डे मनाते हैं। चीकू का बर्थडे कब आता है? 5 नवंबर को, जिसको हम क्या मानते हैं? Tsunami day. क्योंकि जब चीकू उतारता है तो अच्छे अच्छे को सुनामी ला देता है ना, छक्के चौके छक्के चौके, इससे आपको हमेशा याद रहेगा, ठीक है। इस बार धनतेरस को था, ठीक है। नेक्स्ट, रामवी सुतार, रशिया। ओके, आप 5 मिनट में वापस आएंगे।